पित्र तोश है यह आपको कैसे मालूम पड़ेगा पित्र भूके है इसका तो बढ़नान हमने पहले कर दिया कि रात्री को जब आप सो सोने के बाद में एक देड़ घंटे बाद आगर आपकी नीन खुल जाए एक घंटा देड़ घंटा आप सोलिए उसके बाद जो नीन खु नहीं आ रही है रात्री को जब एक घंटे बाद जाब ऊठे आपको प्यास लग गई को भूक लगने लगे कि प्यास लगने लगे कि मिखावनी पीना पड़ेगा गब्रा तो रही disp tra Meth the अक दड़ घंटे सोने के बाद आचानक नीन खुले पर आपको प्यास लगे समझ ले की जरूरत है किसी भी नदी में सरोवर में कुंड में बावडी में तलाब में आप तीर्थ में जाकर जब इस्तनान करते हैं तो इस्तनान करने के बाद एक काम का नियम बना लो कि अपने हाथ की अंजली में जल लेकर अपने पूर्वजों को देना प्यासे रहते हैं भाग मांगते हैं भग प्राप्त करने हैं तीन व्रक्ष पित्रों के तुल्ने हैं नेमी शारंड की कथा में भी कहा था तीन व्रक्ष पित्रों के तुल्ने हैं पहला पीपल दूसरा बट व्रक्ष तीसरा बेल पत्र का व्रक्ष ये पित्रों के तुल्ने हैं अगर आपको रातरी में नीन नहीं आ रही है एंसा लगता है कि रातरी को एक घंटा देड़ घंटा सोने के बाद कुछ गलत गलत विचार आने लगते हैं नीन सुबा तीन बज़े तक चार बज़े तक नहीं आती चार बज़े के बाद फिर नीन दाती है तो एक प्रिक्टिकल जरूर करकर देखना एक प्रिक्टिकल करने में क्या जाता है प्रियास करने में क्या कुछ जाता है क्या प्रिक्टिकल करकर देखना कि कई सीवर वाला मारा जूट तो नहीं बोल रहा है तो प्रिक्टिकल करने में कुछ नहीं जाए एक लोटा पानी लो उसमें थोड़ा सा कच्छा दूड डाल लीजिए स्राध पक्ष चल रहा है बेलपत्री का पेड या पीपल का पेड या बट क पेड इन पेड के नीचे ले जाकर उस दूद को दो पहर में सुभा दस बज़े से लेकर बारा बज़े के बीच में ले जाकर चड़ा दीजिए रात्री को फिन आपको प्यास लगेगी ना भूक लगेगी नीन देखवार लगी तो सुबह ही खुलेगी प्रिक्टिकल करने पानी डालने में तुमारा कुछ जाएगा अरे बोलो तो सरी हमें दस रुपई यागा दूद जरूर्समें और तुम तुम्हेती चतूरो इतना सारा दूद तुरें डालो कि तुम्हें तुम इतना डालने वाली हो तीन व्रक्ष पित्रों के तुल्ने है पहला जम के भोलेए पेपल दूसरा बट ब्रक्ष तीसरा बेल का ब्रक्ष तीन पीपल के ब्रक्ष में बावन हज्यार ब्रहमन एक साथ निवास करते हैं इसलिए पित्र तुल्ले बट ब्रक्ष ब्रह्मा जी के मस्तक से बना इसलिए पित्र तुल्ले और बेल पत्री का ब्रक्ष माता पारवती जी के अश्रू से बना जब आसु गिरे थे माता जगजन्नी जगदंबा पारवती के उस समय पर पि मेनावती की पुत्री पित्रों की नाति इसकी असुरू कैसे गर गए पारवती जी ने कहा यासू नहीं मेरा पुन्य भाद प्रगट करती हूं बेल पत्री के रूप में तो पित्रों ने बर दिया था कि ये बेल पत्री का ब्रक्ष हमारा अश्रवाद है इसके नीचे अगर कोई दीप लगाता है शिव को इस पर्ष कर चड़ाता है उसके पित्रों की शान्ती होगी हम स्वयम उसको आश्रवाद देने के लिपा धारेंगे बेल पत्र का ब्रक्ष पित्र तो तो रात्री को अगर भूक लग रही है प्यास लग रही है तो पित्र दोश दूसरा पित्र दोश का लक्षन बताया घर में कोई शुपकार्य ना हो बंच की व्रद्धी ना हो एक रुपे कमाऊ सवा रुपे खर्च हो रहा है पैसा दस जगा से कमाई आ रही है पर घर में टिक नहीं पा रही है आया गया पित्र दोश जरासी कटोरी पड़ी है उसके पीछे विवाद चलू हो जाए पानी ढुल गया उसके पीछे विवाद हो जाए या छोटी छोटी बात में घर में कलेश मचा हुआ है पित्र दोश है समझ लो हमारे पूरवज हमसे खुश नहीं पर संद नहीं कोई कहता है गुरुजी श्राद बड़े बेटे को करना चाहिए कि छोटे को करना चाहिए शिव महापुरान की कथा करती है अगर जा माता का दूद ना पिया हो तो एक ही को कर लें दो अगर माता का दूद पिया है और अगर एक अंगूठी भी लिए है जरासा कपड़ा भी अगर सास का लिया है तो सरात तो तुझे करना ही पड़ेगा तुने मेरा दूद पिया है तो बिल्कुल जमकितो बोलो अगर तुमने उनका कुछ खाया है तो एक काम ओर सकता है गुरुजी वो सराद अगर हम नहीं करें और बड़े भाईया करें और हम उन्हीं किया चले जाए तो चले जाए मना कौन कर रहा है पूड़ी का तेल तु ले जा खीर का दूद दो थेली तु खरित के ले जा जित्ता वहां वो सेवा करें उत्ती सेवा तुम करोगा गलत है क्या जाएज़त का भी तो हिस्सा किया था सुई की नोक के वरावर्णी दुआ ने इट इधर खस किये तो मारी इधर खसका दीजे मारी बसियत में इत्ता लिखा है तो फिर बसियत में ये भी लिखके जाना चीए तब में तो क्यों सब के तुम ढरों मती रहे एक भी जब छोरा छोरी के जब सब समान प्रोपर्टी और गत्जों बहुत अच्छे से कहूंगा अपर लोगों के जीवन में उत्रे अगर माईके में भाई माईके में भावी माईके के लोग अगर आपके माबाब का श्राद नहीं करते हैं तो बेटी भी अपने माता पिता का श्राद कर सकते हैं उसने भी दूद पिया है अपने माता पिता का पर वो श्राद का भोजन कौन कराएगा बेटी का पुत्र हो बेटी की पुत्री हो वो कराए और नाम वो नाननानी का लिए करे अगर वो नहीं कर रहे हैं वो नहीं समालते वो नहीं जानते तो आप करो करें ? दो भाग होते हैं जब एक रोटी गाई के एक रोटी में रोटी देते हैं या तो में रोटी को बीच में से तोड़ के रोटी का जु भाग होता है उसको मतलब उपर से फुलक्या का परत निकालना है रोटी जो सीधी सीधी है ना जैसे यह रोटी है तो इसको बीच में से तोड़ लिया दो भाग विभाजित कर लिया नीचे वाले भाग में भी थोड़ा सा गुड़ सक्कर रख लिया उपर वाले भाग में भूड़ सक्कर एक को पर रोटी को रख लिया वो गाय को दी तो अपन शॉराद पाक्च में दो पूरी का प्रमान का से आया यह है। नहीं थेसा की किढ ओप 2030 आ बाकी के समय पर तो किया इसा दो पूरी का प्रमाणी है और श्राद पक्च में यह क्यों कि परकुडय को दिया कुटे को दिएक किउंगा का जा कि उसका कारण क्या हो उसका केवल एक लिए जो नाड़ी ने बहुजन का निर्मान करा है जो घर के हुजण बनाई है जब घर की इसकी दो कुल कोुत दिये हैं जब पक्ष में दो भाग रोटी के करकर गाय को देती है तो एक भाग तो उसके सुस्त्राल वालों को मिलता है माईके को भी मिले सुस्त्राल को मिले जब गया जी का पिंड होता है तो नानी सब का सुस्म् irm कराया जा दो भाग पुन्ने तापराई झाल झाल